गुड मॉर्निंग दोस्तों, नए विज्ञापन 2021 के लिए आ चुका है बिहार सरकार की तरफ से, जो कि डायरेक्ट भर्ती होने वाला है, कोई एग्जाम नहीं होने वाला। सिर्फ अपना डॉक्यूमेंट लेके जाइए, इंटरव्यू दीजिए और नौकरी लीजिए। जी हाँ, तो वैकेंसी कहाँ से आई हुई है, क्या है फुल अपडेट, किस किस पोस्ट पर वैकेंसी आई है, जो कि वेरियस पोस्ट है, तो कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट लेके जाना है, कब जाना है, किस डेट को इंटरव्यू है, यानी कि फुल जानकारी आपको हम देने वाले हैं इस वीडियो में। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए अगर आप इस नौकरी को चाहते हैं तो। चलिए शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पर, जो कि बिहार सरकार प्राचार्य का कार्यालय राजकीय पॉलिटेक्निक अररिया की तरफ से आया हुआ है। जी हाँ फ्रेंड्स, जिस डिस्ट्रिक्ट का राजकीय पॉलिटेक्निक का वैकेंसी आ रहा है तो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूँ। लगभग तीन चार डिस्ट्रिक्ट का जो आ चुका है मैं आपके लिए वीडियो बना चुका हूँ। तो यहाँ पर एक और डिस्ट्रिक्ट का, अररिया डिस्ट्रिक्ट का राजकीय पॉलिटेक्निक का वैकेंसी आ चुका है, जो कि विज्ञापन संख्या एक बटे दो हज़ार बीस इक्कीस है। ठीक है, ज़्यादा जानकारी के लिए यहाँ पर मेल आईडी है और यहाँ पर फ़ोन नंबर है। ठीक है, आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये जो वैकेंसी है तो मैं आपको दिखा दे रहा हूँ किस किस पोस्ट पे है, क्या उसके लिए क्वालिफिकेशन है, कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो उससे पहले जान लीजिए कि क्या आपको लेके जाना है और कैसे जाना है और किस डेट को जाना है। ठीक है, तो इच्छुक उम्मीदवार अपना बायोडाटा, जिसमें कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होना चाहिए, दो पासपोर्ट साइज का फ़ोटो एवं अन्य सभी शैक्षणिक तथा अनुभव संबंधी प्रमाण पत्र की मूल प्रति यानी कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और सौ अभिप्रमाण यानी कि सेल्फ अटेस्टेड कॉपी आपको लेके जाना है वॉक इन इंटरव्यू में। ठीक है, जो कि दिनांक 11 जनवरी 2021 को होगा। यह है अतिथि व्याख्याता के लिए, याद रखिएगा, अतिथि व्याख्याता के लिए 11 जनवरी को और 12 जनवरी 21 को अतिथि अनुदेशक और प्रयोगशाला सहायक वगैरह का होगा। ठीक है, जो कि साढ़े दस बजे से शुरू होगा। कहाँ पर? राजकीय पॉलिटेक्निक अररिया, रामपुर, कोदरकट्टी, अररिया, बिहार, पिन इतना। यहाँ पर आपको होना है उपस्थित अगर आप इंटरव्यू में जाना चाहते हैं, एलिजिबल हैं, इच्छुक हैं तो। ठीक है, तो अब चलते हैं आगे, किस किस पोस्ट पर क्या क्या उसके लिए है क्वालिफिकेशन वगैरह। चलिए, पहला है व्याख्याता, दो तीन चार नंबर तक सब जो है व्याख्याता है। इसमें जो है अलग अलग ट्रेड का है, civil, mechanical, electrical, electronics, computer specialist. इस सब में जो है बीई, बीटेक या बीएससीई में आपको प्रथम श्रेणी में यानी कि फर्स्ट डिवीज़न में पास होना चाहिए, तभी अप्लाई कर सकते हैं, यानी जा सकते हैं इंटरव्यू में। उसके बाद गणित के लिए एमएससी होना चाहिए गणित में फर्स्ट डिवीज़न में पास, इंग्लिश में सेम है, एमए होना चाहिए इंग्लिश में फर्स्ट डिवीज़न पास, और मानवता में एमए होना चाहिए, अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स में ये भी फर्स्ट डिवीज़न से पास होना चाहिए। उसके बाद वर्क अनुदेशक जो कि turner, machinist, carpenter, blacksmith, moulder, fitter, welder, electrician, wireman, electronics, इतने सारे यहाँ पर सब्जेक्ट हैं। इस सब में आपको दो साल का होना चाहिए आईटीआई पास और साथ में एक साल का अप्रेंटिसशिप होना चाहिए। आईटीआई अगर किए हुए हैं तो साथ में एक साल का होना चाहिए, नहीं तो तीन साल का अगर आप डिप्लोमा है या बीटेक सेकेंड डिवीज़न भी पास हैं इसी संकाय में, इसी सब्जेक्ट में, तो अप्लाई कर सकते हैं। याद रखिएगा, मैं फिर से बोल रहा हूँ, आईटीआई के साथ में एक साल का अप्रेंटिसशिप, अगर ये नहीं है तो तीन साल का डिप्लोमा है या बीटेक किए हुए हैं, सेकेंड डिवीज़न भी है तो यहाँ पर ले लेगा आपको, लेकिन सेम होना चाहिए सब्जेक्ट में। नेक्स्ट आगे है Draftsman, <clears throat> इसमें आपको आईटीआई पास होना चाहिए प्रथम श्रेणी के साथ। दूसरा है प्रयोगशाला सहायक जो कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए, ये आपको बीएससी होना चाहिए फर्स्ट डिवीज़न, सेम फिजिक्स और केमिस्ट्री में ही पास होना चाहिए। उसके बाद है प्रयोगशाला सहायक यानी कि lab assistant, mechanical engineer, electrical engineer, civil engineer और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर, यानी संबंधित ट्रेड में आपको फर्स्ट डिवीज़न डिप्लोमा का डिग्री होना चाहिए, तभी आप Lab Assistant बन सकते हैं। और मानते यहाँ पर साफ नहीं किया गया है, सिर्फ जो दिया गया है कि जो ए आई सी टी या डी एस टी बिहार की तरफ जो निर्धारित है वो आपको मिलेगा, इसलिए आप निश्चित रहिए, सही सही मिलेगा आपको। तो यहाँ पर आरक्षण का पालन किया जाएगा और जो इंटरव्यू की सूचना है वो रद्द कर सकता है अगर चाहे तो। और वही सब चीज़ है जो होता है कि नियमीकरण एक साल के लिए होगा, फिर आपको आगे बढ़ाया जाएगा, ठीक है। साक्षात्कार के बाद जो है डेमो कार्य के लिए आपको बुलाया जाएगा, तभी आपको उसके बाद आपको कार्य करने की अनुमति दी जाएगी। और स्पेशल जानकारी के लिए यहाँ पर किसी प्रकार की यहाँ पर दिया गया website G P Araria dot O R G या state dot Bihar dot gov dot in slash P R D Bihar, यह अपडेट निकाला गया है प्राचार्य राजकीय पॉलिटेक्निक अररिया की तरफ से, ठीक है। मैंने बोल दिया आपको, फिर से बोल रहा हूँ, यहाँ फ़ोन नंबर है, यहाँ ईमेल आईडी है, आप ईमेल भी कर सकते हैं या डायरेक्ट फ़ोन भी कर सकते हैं, कोई भी जानकारी लेनी हो तो, ठीक है। यहाँ पर आप कोई भी फॉर्म भर कर नहीं भेजना है, ऑफलाइन फॉर्म ऑनलाइन फॉर्म, सिर्फ आप यहाँ देख लीजिए। अगर आप इस सब में एलिजिबल हैं, भरना चाहते हैं, इंटरेस्टेड हैं, तो सारे डॉक्यूमेंट लेकर, फ़ोटो लेकर, अपना बायोडाटा जिसमें कि मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी होना चाहिए, सबको लेकर आप पहुंच जाइए। अगर आप बनना चाहते हैं अतिथि व्याख्याता तो ग्यारह तारीख को, और उसके अलावा जितने पोस्ट सबको बारह तारीख को। कहाँ पहुँचना है? सेम पहुँचना है राजकीय पॉलिटेक्निक अररिया का जो एड्रेस है कॉलेज का, वो साढ़े दस बजे पहुँच जाना है। ठीक है, मैं आपको साफ साफ पूरे तरीके से समझा दिया हूँ, दो बार तीन बार करके, फिर भी समझ में नहीं आए तो नो टेंशन, भाई आपके लिए लगे हुए हमेशा दिन रात। आप कमेंट कीजिए जम के, जो पूछना है पूछिए। और फ्रेंड्स खुशखबरी है आपके लिए कि मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वो तो आप जानते ही हैं, उस पर मैं सारे पीडीएफ जो भी कटिंग वगैरह है अपलोड करता हूँ। जो भी वीडियो आप देखिए उसका पीडीएफ आपको वहाँ मिल जाएगा, नो टेंशन। लेकिन आप लोग के लिए मैंने एक बना दिया टेलीग्राम ग्रुप, ठीक है। तो उसका नाम क्या है? उसका नाम है Digital Class फॉर यू 2021, ठीक है। आप सिर्फ Digital Class भी सर्च कीजिएगा तो ये वाला नाम आ जाएगा, वहाँ आप ज्वाइन कर लीजिए। और वैसे भी मैंने अपना जो टेलीग्राम चैनल है उस पर लिंक डाल दिया है, वहाँ से भी आप डायरेक्ट ज्वाइन कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि टेलीग्राम चैनल पे आप तो कुछ मतलब सवाल जवाब नहीं कर सकते थे, सिर्फ देखते थे, लेकिन ग्रुप में आप एनी चीज़ कोई भी वैकेंसी के रिगार्डिंग में पूछ सकते हैं। मैं वहाँ पर कमेंट का जवाब भी देता हूँ। बहुत सारे लोग जुड़ गए हैं, लगभग सौ पुर चुका है। बहुत सारे को मैंने जो जो मांगा है वहाँ पर मैं अवेलेबल करवा दिया हूँ और वहाँ पर उसका जवाब भी देता हूँ। तो वो जुड़िए, आपके लिए अच्छा मौका है। और अगर आप लोग के पास भी कोई जॉब वैकेंसी का अपडेट आता है तो आप मुझे भेज सकते हैं, आप लोग को उसका क्रेडिट दिया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.